आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Moong dal की बहुत ही टेस्टी और masaledar sabji. अगर आपको हरी सब्जियाँ पसंद नहीं है और Moong dal आपको पसंद है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आप सबको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। वैसे भी अभी ठंडी का सीज़न चालू हो गया है और मार्केट में बहुत सारी हरी सब्जियाँ आने लगी है, तो उससे पहले इस masaledar sabji को खाकर हेल्दी हरी सब्जियाँ खाना फिर शुरू कर सकते हैं। तो आइए फटाफट रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे Moong dal ली है। दो कप Moong dal मैंने अच्छे से भिगो के रखी थी चार पाँच घंटा। उसके बाद मैंने इसे ऐसे छन्नी में निकाल के रखा है। आधे घंटे के लिए मैंने दाल छन्नी में इसे निकाल के रखी थी। पानी पूरी तरह से यहाँ पे निकल गया है। अभी दाल को मिक्सचर ग्राइंडिंग जार में डाल देना है। दाल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से लें, जितनी क्वांटिटी में आपको सब्जी बनाना है उसके हिसाब से दाल लें। मैंने सारी दाल यहाँ पे मिक्सचर जार में डाल दी है। दाल के साथ हमें यहाँ पे लेना है धनिया। धनिया के पत्ते मैंने यहाँ पे अच्छे से फ्रेश धनिया लिए हैं और कड़ी पत्ता लेना है। कड़ी पत्ता के मैंने तीस से चालीस पत्तियाँ ऐसे तोड़ के यहाँ पे ली है। कड़ी पत्ता जितना ज़्यादा रहेगा सब्जी में उतना ही टेस्ट अच्छा आएगा। अभी मैंने यहाँ पे एक इंच का अदरक का टुकड़ा बारीक टुकड़ों में कट करके लिया है। साथ में मेरे पास लहसुन की कड़ियाँ बड़ी थी तो उसको भी मैंने कट कर लिया है। और पाँच से छः तीखी हरी मिर्च मैंने यहाँ पे ली है। मिर्ची की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से लें, आपको जितना तीखा पसंद है उसके हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। अभी यहाँ पे आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देना है, साथ में आधा छोटा चम्मच हल्दी डाल देना है। अभी इस मिक्सचर को हमें पीस लेना है। थोड़ा सा दो तीन चम्मच पानी डाल के इसे पीस लेना है। अगर आपको और ज़्यादा पानी लगेगा तो आप बाद में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के पीस सकते हैं। दाल हमें यहाँ पे अच्छे से ऐसे पीस लेना है। मैंने दाल को थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ऐसे पीस लिया है। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल मिर्ची के टुकड़े या अदरक लहसुन के टुकड़े नहीं है। इसी तरह से दाल हमें पीस लेना है। दाल को अभी साइड में रख देते हैं। मैंने यहाँ पे साइड में कढ़ाई में दो चम्मच तेल गरम करने रखा था। तेल गरम होते ही यहाँ पे दो चुटकी हींग डाल देना है। जैसे ही हींग की खुशबू आने लगी तो यहाँ पे हमें पिसी हुई दाल डाल देनी है। इस दाल को हमें पाँच से छः मिनट के लिए जब तक ये स्टिकी ना होने लगे तब तक इसे पका लेना है। मीडियम गैस पे हमें इसे ऐसे चलाते हुए पका लेना है, नहीं तो इसमें गुठलियाँ जल्दी से तैयार होने लगती है, तो गैस हमें स्लो ही रखना है। इस तरह से पाँच से छः मिनट बाद दाल हमारी स्टिकी हो गई और गाढ़ी हो गई, तो इसमें हम नमक डाल के इसको फिर से मिक्स कर लेते हैं। पाँच मिनट बाद मिक्सचर हमारा यहाँ पे स्टिकी हो गया और दाल हमारी यहाँ पे पक के रेडी है। तो गैस फ्लेम बंद करके इसे ठंडा होने रख देते हैं। जब तक हमारे दाल का मिक्सचर ठंडा हो रहा है तब तक हमें यहाँ पे एक थाली ले लेनी है। अगर आपके पास ट्रे है तो ट्रे ले ले और इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर ले। मिक्सचर ठंडा होने के बाद हम यहाँ पे इसे ऐसे डाल के इसे सेट करने रखेंगे। मिक्सचर हमारा दस मिनट बाद ठंडा हो गया है, तो मैं यहाँ पे थाली में सभी मिक्सचर डाल के उसे सेट कर देती हूँ।
Moong dal का मिक्सचर थोड़ा सा स्टिकी होता है, उसे पकाने के बाद और ज़्यादा स्टिकी लगने लगता है, तो हाथ में थोड़ा सा तेल या पानी लेके इसे ऐसे दबा दबा के अच्छे से सेट करना है। याद रखें इस मिक्सचर में थोड़ा भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हमारी वड़ी अच्छे से बनेगी नहीं। हाथों से दबा दबा के अच्छे से मैंने इस मिक्सचर को सेट कर लिया। आप देख सकते हैं इस तरह से प्लेन सेट हमें कर लेना है ताकि इसकी जो वड़ी हम लोग बनाने वाले हैं वो अच्छे से बने और कट करने में हमें आसानी हो। इस मिक्सचर को अभी हमें फ्रिज में एक से डेढ़ घंटे के लिए रखना है सेट करने के लिए, ताकि जब हम इसकी वड़ी कट करें तो वड़ी हमारे अच्छे से निकलनी चाहिए। जब तक वड़ी का मिक्सचर हमारा ठंडा हो रहा है तो हम लोग साइड में मसाला बनाने की तैयारी करते हैं। पैन में मैंने दो चम्मच तेल लिया है। तेल गर्म होते ही मैंने यहाँ पे सूखा नारियल डाल दिया है। सूखे नारियल के ऐसे स्लाइसेस हमें लेने हैं और उसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। अभी यहाँ पे आधा छोटी चम्मच जीरा डाल देना है। ये मैं महाराष्ट्रियन स्टाइल मसाला बना रही हूँ, इस curry में इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। साथ में आधा छोटी चम्मच धनिया डाल देना है और आधा छोटी चम्मच सौंफ के दाने डाल देने हैं। सभी को अच्छे से हमें लो फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। जब तक इसकी खुशबू ना आने लगे तब तक इसे फ्राई कर लेना है। सभी मसाले अच्छे से फ्राई होने के बाद मैं यहाँ पे एक प्याज डाल रही हूँ। बड़े साइज़ का प्याज मैंने रफली चॉप करके यहाँ पे डाला है। प्याज को भी हमें धीमी आंच पे अच्छे से थोड़ा सा ब्राउन कर लेना है। दो मिनट बाद प्याज हमारा अच्छे से ब्राउन हो गया है। प्याज ब्राउन होते ही हमें यहाँ पे रफली चॉप एक टमाटर डाल देना है। टमाटर क्वान्टिटी अपने हिसाब से डालें और थोड़े से धनिया के पत्ते भी यहाँ पे साथ में डाल देना है। और जब तक टमाटर अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता तब तक हमें इसे भून लेना है मीडियम गैस में। दो से तीन मिनट मैंने टमाटर को अच्छे से भून लिया है। आप देख सकते हैं टमाटर यहाँ पे सॉफ्ट हो गए हैं। अभी गैस फ्लेम बंद करके मसाले को अच्छे से ठंडा कर लेना है और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेना है। जैसे पानी की क्वांटिटी लगे उसके हिसाब से डाल के आप इसका एक अच्छे से स्मूथ पेस्ट बना लें। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने मसाला यहाँ पे अच्छे से पीस लिया है। इस तरह से बारीक मसाला हमें पीस लेना है। डेढ़ घंटा मैंने इस मिक्सचर को फ्रिज में रखा था तो यह भी अच्छे से सेट हो गया है। अब इसकी हमें वड़ी कट कर लेनी है। एक छुरी को हमें तेल से ग्रीस करके अपनी पसंद के हिसाब से वड़ी की साइज़ कट कर लेनी है। याद रखें ज़ोर ज़ोर से हमें वड़ी को कट नहीं करना है, एकदम स्मूथली धीरे धीरे कट कर लेना है। और कट करने के बाद वड़ी को ऐसे निकाल लेना है। आप देख सकते हैं वड़ी हमारे अच्छे से निकल गई है। अगर चाकू से निकालने में आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप कालते की मदद से भी वड़ी से निकाल सकते हैं। इस Moong dal की वड़ी को आप ऐसे ही खा सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है क्योंकि इसमें हमने सभी मसाले डाले थे। तो आप इसे शालो फ्राई करके खा सकते हैं तवे पे, बहुत ही बढ़िया टेस्टी और क्रिस्पी बनती है। तवे पे तीन से चार चम्मच तेल डालने के बाद इसे अच्छे से गर्म कर लेना है वड़ी को और अच्छे से फ्राई कर लेना है। याद रखें वड़ी डालने से पहले तेल को एकदम अच्छे से गर्म करें, नहीं तो तवे पे वड़ी चिपकने लगती है। आप इस वड़ी को ऐसे ही फ्राई करके खा सकते हैं या उसकी curry भी बना सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको कैसे खानी है। इस तरह से हमें थोड़ा थोड़ा तेल डाल के वड़ी को अच्छे से अलटते पलटते क्रिस्पी कर लेना है।
बच्चों को भी ये वड़ी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। हमारे घर में तो इस वड़ी को ऐसे ही खाते हैं, फ्राई करके तवे पे। बाद में अगर बची तो हम लोग सब्ज़ी बना लेते हैं, बट मैं यहाँ पे आपको curry की भी रेसिपी दिखाने वाली हूँ। इस तरह से हमें क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक वड़ी को अच्छे से फ्राई कर लेना है। आप इस वड़ी को चटनी या सॉस के साथ भी खा सकते हैं। बच्चे भी इसे बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे अगर सॉस के साथ देंगे तो। वड़ी हमारे अच्छे से फ्राई करके रेडी है। तो आइए बढ़ते आगे curry बनाने के प्रोसेस में। कढ़ाई में तीन से चार चम्मच मैंने तेल गरम करके रखा है। उसमें अभी एक तेज़पत्ता डालेंगे और आधा चम्मच जीरा डाल के अच्छे से भूनने देंगे। बाद में मैंने एक बारीक कटा हुआ प्याज डाला है। प्याज को भी एक मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेना है। प्याज हल्का सा ब्राउन होने के बाद हमें यहाँ पे अभी आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लेना है। अदरक लहसुन की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डाल दें। पेस्ट डालने के बाद इसे भी एक मिनट के लिए हमें अच्छे से भून लेना है। अब मैं यहाँ पे आधा चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। उसे भी आधे मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। प्याज अच्छे से फ्राई होने के बाद यहाँ पे डालेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और सभी मसाले अपने पसंद के हिसाब से डालेंगे। आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यहाँ पे डाल रही हूँ कलर के लिए। आधा चम्मच यहाँ पे स्पाइसी तीखी मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और आधा चम्मच यहाँ पे गरम मसाला डाल देना है। इस स्टेज पे गैस फ्लेम हमें स्लो रखना है। बाद में डालेंगे धनिया पाउडर। एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाल दिया है। सभी मसालों को धीमी गैस पे अच्छे से फ्राई करेंगे। मसालों में अपना तेल छोड़ दिया और कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। तो अभी पिसा हुआ हम यहाँ पे पेस्ट डाल देंगे, जो मसाला हम लोगों ने पीस के रखा था। मसाला डालने के बाद उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है और दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। जब तक मसाला अपना तेल ना छोड़ दे तब तक उसे पका लेना है। इस महाराष्ट्रियन स्टाइल मसाले की curry में ये वड़ी की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। दो से तीन मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हो मसाला हमारा अच्छे से पक गया है, तेल भी अच्छे से छूट गया है। एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं। मसाला अच्छे से यहाँ पे भुन गया है। अब इसमें पानी डाल देना है और पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डालें, जितनी आपको curry चाहिए उसके हिसाब से पानी डाल के एडजस्ट कर लें। मैंने यहाँ पे ढाई से तीन कप पानी डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और हाई फ्लेम पे हमें दस मिनट के लिए इसे अच्छे से बॉईल होने देना है। नमक डाल देते हैं अपने स्वाद के हिसाब से और इसे कवर करके अच्छे से बॉईल कर लेना है। यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। अब इसे कवर करके हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेना है। पाँच मिनट हो गए हैं, curry भी हमारी अच्छे से यहाँ पे बॉईल हो गई है। अभी गैस फ्लेम हमें थोड़ा स्लो कर लेना है और जो वड़ी हमने शालो फ्राई की थी उसमें डाल देनी है। वड़ी आप अपने हिसाब से डालें, आपको जितनी वड़ी डालनी है या बाकी की वड़ी आप साइड में ऐसे ही खाने के लिए रख सकते हैं। गैस फ्लेम स्लो ही रखना है, नहीं तो वड़ी हमारी फूटने लगेगी। ज़्यादा curry बॉईल होने लगती है तो वड़ी एकदम ज़्यादा फूलने लगती है। तो स्लो गैस पे ही हमें अभी इसे दो मिनट के लिए सिर्फ पका लेना है, क्योंकि curry भी हमारी अच्छे से पहले से पक चुकी है और वड़ी भी पहले से पक चुकी है।
वड़ी डालने के बाद हमें curry को ज़्यादा पकाना नहीं, सिर्फ दो मिनट के लिए बॉईल कर लेना है, नहीं तो वड़ी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी और टूटने लगेगी। तो यहाँ पे curry हमारी परफेक्ट थिकनेस में रेडी है। गैस फ्लेम अभी बंद कर देते हैं। आप देख सकते हैं curry की थिकनेस बहुत ही बढ़िया है, परफेक्ट है। आप अपने हिसाब से पतली या गाढ़ी curry रख सकते हैं। तो फाइनली यहाँ पे गैस फ्लेम बंद कर देते हैं। ऊपर से बढ़िया फ्रेश हरा धनिया डाल के इसे मिक्स कर लेते हैं। बिल्कुल हल्के हाथों से हमें इसे मिक्स कर लेना है, नहीं तो वड़ी हमारी टूटने लगेगी। तो आइए इसे सर्विंग बाउल में निकाल के परोस देते हैं। आप इस सब्जी को गर्मा गर्म रोटी, चपाती या चावल के साथ परोस सकते हैं। अगर आपको तीखी और स्पाइसी मसालेदार सब्जियां पसंद है तो आप इस Moong dal वड़ी की सब्जी को ज़रूर ट्राई करें। आप इस सब्जी को किसी खास मौके पे भी बना सकते हैं, जैसे कि मेहमान आने वाले हैं और घर में सब्जियां नहीं है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, मेहमान भी इसे खाकर खुश हो जाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो मिलते हैं हमारे नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीक। तब तक के लिए टाटा, गुड बाय और thanks for supporting and keep watching my.